नमस्कार दोस्तों, A2b2 study की यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP polytechnic entrance exam 2023 के लिए डी फार्मा यानी diploma in pharmacy E group में पूरे यूपी में कितने Government College हैं, कितने Aided college हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज हैं, जिससे कि आप ये अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपको Government College या फिर Aided college मिलने के चांसेस कितने हैं। तो पूरी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपको सभी कॉलेज के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम Aided college की बात कर लेते हैं। Aided college वो कॉलेज होते हैं जो कि गवर्नमेंट का उस पर एकाधिकार होता है, उस पर शासन तो Government College का ही होता है, लेकिन Aided college की तुलना में अगर Government College और Aided college में हम डिफरेंस समझें तो Government College की अगर फ़ीस दस हज़ार रुपये है तो Aided college की जो फीस होगी वो बारह से तेरह हज़ार रुपये हो सकती है। इनके फ़ीस में थोड़ा बहुत चेंजेज होता है। इसके अलावा गवर्नमेंट और Aided college में कोई बेसिक अंतर आपको देखने को नहीं मिलता है। सबसे पहले जो अगर college हम देख रहे हैं Aided college में ग्रुप ई यानी diploma in pharmacy के लिए ही, और वो आपका कॉलेज है जनता पॉलिटेक्निक जहांगीराबाद बुलंदशहर, उत्तराखंड में ये कॉलेज है और ये Aided college है, ठीक है। और इस कॉलेज में पूरे यूपी में इस कॉलेज के लिए आपके तैंतीस एडेड सीटें हैं, यानी इस कॉलेज में केवल तैंतीस सीटें ही अवेलेबल हैं और इस कॉलेज में आपके बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा आपका दूसरा जो कॉलेज है वो भी Aided college ही है। इस कॉलेज का नाम है Shri Rama Devi Ramdayal Tripathi girls polytechnic college Kanpur. इस कॉलेज में केवल गर्ल्स का ही एडमिशन दिया जाता है और इसके लिए आपके टोटल 66 यानी छियासठ सीटें अवेलेबल हैं इस कॉलेज में आपके एडमिशन के लिए, ठीक है। दोस्तों, इसके बाद अगला जो आपका कॉलेज होने वाला है वो है excellence centre of pharmacy, industrial area, Sarojini Nagar, Lucknow. Lucknow में ये कॉलेज है और पूरी तरह से Government College है, सरकारी कॉलेज है और इस कॉलेज में आपके टोटल 44 यानी चौवालीस सीटें अवेलेबल हैं। इस कॉलेज में बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही कॉलेज को, दोनों ही स्टूडेंट्स को एडमिशन दिया जाता है। ग्रुप ई के लिए यानी ग्रुप ई वन और ग्रुप ई टू दोनों ही ग्रुप के स्टूडेंट इसमें आ जाते हैं। अगला जो कॉलेज आपका है वो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी में ये कॉलेज है और ये पूरी तरह से Government College है। इसका कॉलेज कोड आप देख सकते हैं। इसमें भी आपके टोटल चौवालीस सीटें ही अवेलेबल हैं और आप देख सकते हैं चौवालीस सीटें इसमें थे, चौवालीस सीटें इसमें हैं। इसके बाद अगला जो कॉलेज आता है आपका Government College, वो है गवर्नमेंट गर्ल्स पॉलिटेक्निक कॉलेज और ये प्रयागराज इलाहाबाद जिसका नाम बदल दिया गया है, Government College है और इसमें आपके चौवालीस सीटें ही अवेलेबल हैं।
इसमें केवल गर्ल्स को ही एडमिशन दिया जाता है, बॉयज़ इसमें एडमिशन नहीं ले सकते। देखिए इसके बाद आपका आखिरी जो कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं हम, वो है आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जौनपुर में ये कॉलेज है और ये बहुत ही अच्छा कॉलेज माना जाता है डी फार्मेसी स्टूडेंट्स के लिए, गवर्नमेंट कॉलेज है ये। और इसमें आपके टोटल छियासठ सीटें हैं। कितने हैं? सिक्सटी सिक्स सीटें हैं और इस कॉलेज में आपके बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही स्टूडेंट एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अभी आपने देखा पूरे यूपी में गवर्नमेंट और एडेड कॉलेज को कितनी संख्या इसकी है और कितने कॉलेज हैं। आप अगर काउंट करने गए तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही कॉलेज आपके गवर्नमेंट कॉलेज है पूरे यूपी में डी फार्मेसी के लिए। इसके अलावा कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है। इसके अलावा आपके एडेड कॉलेज जो हैं इनकी संख्या कितनी है? दो, यानी पाँच और दो सात ही कॉलेज ऐसे हैं जो कि आपको डी फार्मेसी के लिए गवर्नमेंट आप इसे कहेंगे। अब दोस्तों आपने देखा कि इसमें टोटल सात ही कॉलेज ऐसे हैं जो कि डी फार्मेसी कराते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है, जिसमें कि एडेड भी आ जाते हैं आपके हैं। अब इसमें दो से तीन कॉलेज ऐसे हैं जिनमें केवल गर्ल्स को ही एडमिशन दिया जाता है, उनमें बॉयज़ एडमिशन नहीं ले सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप बॉयज़ हैं तो आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। अगर पूरे यूपी में टोटल मिलाकर बात कर लें तो करीब तीन सौ मान सकते हैं आप, ठीक है, तीन सौ के लगभग आपके टोटल कॉलेज है जिसमें कि गवर्नमेंट और एडेड कॉलेज दोनों ही आ जाते हैं। अब इन तीन सौ कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको तीन सौ प्लस मार्क्स लाना होगा, तभी आप इसमें एडमिशन ले पाएंगे। दोस्तों अगर हम बात करें प्राइवेट कॉलेज की, ठीक है, प्राइवेट कॉलेज की अगर संख्या की बात कर लें तो पूरे यूपी में करीब नौ सौ पचास से भी अधिक आपके टोटल प्राइवेट कॉलेज हैं। और प्राइवेट कॉलेज में अगर आप डी फार्मेसी करना चाहते हैं तो इसके लिए फ़ीस भी काफ़ी ज़्यादा होती है और ये आपके ज़िले में, आपके शहर में, आपके नज़दीक भी हो सकता है। और ये चेक करने के लिए आपको ये पूरी पीडीएफ हम टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा देंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको उम्मीद है जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपको फीस रिलेटेड जानकारी चाहिए कि फ़ीस कितनी होती है किसकी, तो इसके लिए ऑलरेडी हमने वीडियो प्रोवाइड कर रखा है, आप चैनल पर जाइए, डी फार्मेसी फीस कितनी होती है by A two B two study search करिए, आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इसके अलावा कोई भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।